चार बजे का टाइम आपने इसमें लगा रखा है, चार बजे का टाइम लगा रखा है आपने इसमें।
क्या?
नमस्कार दोस्तों, मैं पंकज आप सबका स्वागत करता हूं EUREKA ACADEMY के प्लेटफॉर्म पे। बेटा आइए आज के क्वेश्चंस को स्टार्ट करते हैं। हमने जैसे कि फाइनेंस में जो है हमने क्वेश्चंस करना स्टार्ट कर दिया था, आज का क्वेश्चंस देखना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए आज जो क्वेश्चंस हमने करेंगे फाइनेंस से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे। जितने भी फाइनेंस के क्वेश्चंस हैं फटाफट जल्दी जल्दी क्वेश्चंस को थोड़ा देखते हैं, समझते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। चलिए, कॉस्ट लिखा हुआ इसमें, which of the following is, हाँ ठीक है ठीक है, फाइनेंस का क्वेश्चन है। Which of the following is not, following is true for net income approach. Net income approach के लिए क्या सच है? ठीक है, शुद्ध आय दृष्टिकोण से निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? Higher debt increase the value of firm, higher debt is better, lower debt increase weighted average cost of capital, या ऑल ऑफ द अबव। जल्दी से बताइएगा जी। आ गए कॉमर्स ऑफ लखनऊ जी, कैसे हो? बढ़िया। पहले क्वेश्चन का आंसर फटाफट देखिएगा कि sir higher debt increase value of the firm या हायर डेट इज बेटर। जल्दी से बताइए कौन सा, which of the following is true for NI approach. ठीक है जी, नेट इनकम अप्रोच में जो हम अजम्पशंस पढ़ते हैं या हम जब पढ़ते हैं एनआई अप्रोच, एनआई अप्रोच क्या होगा सर? एनआई अप्रोच में क्या होगा जल्दी से बताओ। देखो हम पढ़ते हैं एनआई अप्रोच में कि सर ध्यान से देखो कि this is cost of debt है ना, इसको हम क्या कहते हैं cost of debt, and this is cost of equity, both are constant. Cost of debt and cost of equity जो है वो क्या होगा सर? कांस्टेंट होगा, राइट। क्या होगा? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग, कैसे हो आप सब? बढ़िया। तो ध्यान से देखना, cost of debt and cost of equity क्या होगा? कांस्टेंट होगा। और जैसे जैसे डेट का पोर्शन ज्यादा यूज करते जाओगे वैसे वैसे ओवरऑल कॉस्ट जो है वो सस्ता होता जाएगा। जैसे जैसे डेट का पोर्शन ज्यादा यूज करते जाओगे वैसे वैसे ओवरऑल कॉस्ट क्या होता जाएगा सर? कम होता जाएगा। यह हम कहां पढ़ते हैं? एनआई अप्रोच में। ठीक है, इसके अपोजिट एनओआई अप्रोच क्या कहता है? एनओआई अप्रोच कहता है कि सर ऐसा देखो, कॉस्ट ऑफ ओवरऑल कैपिटल और कॉस्ट ऑफ डेट ये कांस्टेंट होता है, और कॉस्ट ऑफ इक्विटी जैसे जैसे आप डेट यूज करोगे वो कॉस्ट ऑफ इक्विटी महँगा होता जाता है। जैसे जैसे डेट का पोर्शन, सॉरी मैंने उल्टा कर दिया, जैसे जैसे आप डेट का पोर्शन यूज करोगे वैसे वैसे cost of equity, this is overall cost and this is cost of debt, जैसे जैसे ज्यादा यूज करते जाओगे वैसे वैसे जो कॉस्ट ऑफ इक्विटी है वो क्या होता जाता है सर, महँगा होता जाता है। तो ओवरऑल कॉस्ट जो है उसमें कोई कमी नहीं आता। ये कौन कहता है? एनओआई अप्रोच कहता है, राइट। तो जल्दी से इसका आंसर बताइएगा फटाफट। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर बताइएगा कि sir higher debt is better, lower debt increase weighted average of cost of capital, higher debt increase value of the firm. ठीक है जी, अगर डेट ज्यादा होगा तो वैल्यू ऑफ द फर्म क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो जल्दी से बताओ, देखो अगर डेट को पोर्शन को बढ़ा रहे हैं तो ओवरऑल कॉस्ट कम हो जाएगा। अब ध्यान से देखो क्वेश्चन में क्या कह रहा है, ओवरऑल कॉस्ट क्या हो जाएगा, इसको हम weighted average cost of capital भी कहते हैं, ये क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। डिबेंचर के पोर्शन को अगर हम बढ़ाएँगे, डेट को अगर इंक्रीज करेंगे तो डब्ल्यू ए सी सी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। साथ साथ जो वैल्यू ऑफ फर्म है, वैल्यू ऑफ फर्म क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। तो सर ये दोनों चीजें यहाँ पे हमने देखा है। तो सर दो आंसर आ गया है, एक सर कॉमर्स हब लखनऊ, दूसरा रेनू मंगला जी, दोनों ने कहा है कि सर डी होगा, एक सेकेंड, डी होगा, अरे दोनों ने कहा है कि सर डी होगा, ऑल ऑफ द अबव। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, in case of NI approach, in case of NI approach the cost of equity is constant, fix, increasing, decreasing. जल्दी से बताइएगा सर, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर फटाफट बताइएगा कि सर अगर एनआई अप्रोच है, नेट इनकम अप्रोच है, तो कॉस्ट ऑफ इक्विटी बढ़ेगा या कम होगा? अभी अभी हमने बताया था डायग्राम के माध्यम से, है ना, अभी अभी हमने बताया था डायग्राम के माध्यम से कि सर कॉस्ट ऑफ इक्विटी जो है वो क्या हो जाएगा, कांस्टेंट होगा। क्या क्या कांस्टेंट होगा सर? केई कांस्टेंट होगा, केडी कांस्टेंट होगा। जैसे जैसे डेट का पोर्शन बढ़ाओगे वैसे वैसे केओ डिक्रीज करेगा। ठीक है जी, तो क्या हो जाएगा, कांस्टेंट होगा। Which of the following is true of NI approach? ठीक है जी, value of firm is equal to value of equity is equal to value of debt, value of equity is equal to value of firm plus value of debt, value of debt is equal to value of firm plus value of equity, value of firm is equal to value of equity minus value of equity.
देखो जब हम वीई का यूज कर रहे हैं, वीई इज इक्वल टू होता है value of equity, value of equity. और जब हम वीएफ का यूज कर रहे हैं, इसको हम कहते हैं value of firm, value of firm. और जब हम वैल्यू ऑफ डी, वीडी का इक्वल टू वैल्यू ऑफ डेट, वैल्यू ऑफ डेट, ठीक है। तो याद रखना हमेशा क्या होता है, value of firm is equal to value of equity plus value of debt, ठीक है जी। फर्म की वैल्यू हमेशा इक्विटी और डेट की वैल्यू के बराबर होती है। फर्म की वैल्यू किसके बराबर होती है? फर्म की वैल्यू हमेशा value of equity plus value of debt के बराबर होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement are false. इनमें से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, इनमें से कौन सा कथन गलत है? NI approach shows the effect of leverage on overall cost of capital. The ultimate conclusion of NI approach and NOI approach are same. ठीक है जी, तो देखो ये दोनों कंक्लूजन सेम तो नहीं हो सकता। The equity share holder get residual profit of the firm. Every capital is the optimum capital structure as per NOI approach. तो जल्दी से बताओ क्यों एनओआई अप्रोच के अकॉर्डिंग ऑप्टिमम होगा ही, क्योंकि सर हमें माना है कि सर केडी और केओ कांस्टेंट है, मतलब ओवरऑल कॉस्ट में कोई चेंज नहीं आएगा, ये भी सही है। The equity share holder get the residual profit, बिल्कुल जो डिबेंचर को देने के बाद होगा, ठीक है जी, तो रेसिडुअल प्रॉफिट देने के बाद, तो ये भी सही है। फिर कह रहा है NI approach shows the effect of leverage on overall cost of capital, बिल्कुल सर ठीक है। तो अल्टीमेट कंक्लूजन एनओ, एनआई और एनओआई एक दूसरे के क्या है, विपरीत है, एक दूसरे के इनवर्स है। सर कैसे, ध्यान से देखो, एनआई अप्रोच क्या कहता है, एनआई अप्रोच कहता है कि सर जो value of cost of overall capital है और जो कॉस्ट ऑफ डेट है ये कांस्टेंट है, जबकि एनओआई अप्रोच क्या कहता है, सॉरी कॉस्ट ऑफ इक्विटी और कॉस्ट ऑफ डेट जो है वो कांस्टेंट है। जैसे जैसे डेट का पोर्शन बढ़ाओगे वैसे वैसे ओवरऑल कॉस्ट कम हो जाएगा, जबकि एनओआई अप्रोच इसके अपोजिट कहता है। इसके क्या कहता है सर, इसके अपोजिट कहता है। ये क्या कहता है सर, ये कहता है जो केओ है वो कांस्टेंट है और जो केडी है वो कांस्टेंट है। जैसे जैसे एक्स्ट्रा डेट यूज करते हो वैसे वैसे एक्स्ट्रा आपको इक्विटी, यहां पे के है, इक्विटी का कॉस्ट बढ़ जाता है, जिस कारण से ओवरऑल कॉस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता, जिस कारण से ओवरऑल कॉस्ट में कोई फर्क नहीं पड़ता। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सर, इसका आंसर हो जाएगा बी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 20। NI and NOI approach has been suggested by F W Taylor, David Durant और मार्शल एजवर्थ और फीशर्स। बहुत आसान सा क्वेश्चन है भैया, इसमें क्या ही बताना है, ठीक है जी। बहुत बढ़िया आंसर आ गया मनीषा मौर्य जी का, बहुत बढ़िया सर, डेविड डुरंड ने दिया है, डेविड डुरंड ने दिया है, ठीक है। जो एनआई अप्रोच है और एनओआई अप्रोच है दोनों डेविड डुरंड ने दिया है। बहुत बढ़िया आंसर है, बहुत सटीक आंसर है, बहुत बढ़िया। चलिए, in NOI approach which one of the following, which one of the following lowing is constant, ठीक है, which one of the following is constant in NOI approach, which one of the following is constant? Cost of equity, cost of debt, overall cost of capital and cost of debt, KE and KD। देखो KE को कांस्टेंट नहीं मानेंगे तो ये तो नहीं होगा, कॉस्ट ऑफ डेट ये भी नहीं होगा, तो बताओ सर डेट भी कांस्टेंट मानते हैं, क्या क्या कांस्टेंट मानते हैं सर? डेट को कांस्टेंट मानते हैं और के, KO को कांस्टेंट मानते हैं। Cost of debt and KO is constant, ठीक है जी। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी। सी में हमने देखा कि सर ओवरऑल कॉस्ट और कॉस्ट ऑफ डेट दोनों क्या हो जाता है सर? दोनों कांस्टेंट हो जाता है। दोनों क्या हो जाता है? दोनों कांस्टेंट हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। According to NOI approach financial mix is irrelevant and it does not affect the value of the firm. The business risk remain constant at every level of debt equity mix. The market value of equity is calculated by deducting market value of debt, ठीक है, from the total market value of firm, all of the above, ठीक है जी। शुद्ध परिचालन आय दृष्टिकोण के अनुसार जल्दी से बताइएगा क्वेश्चन नंबर 22 का आंसर। फिर से सुनना, according to NOI approach financial mix is irrelevant. आप फाइनेंशियल मिक्स में कुछ भी कर लो and it does not affect the value of the firm, value of the firm में कोई अफेक्शन नहीं होता, ठीक है जी। The business risk remain constant, ठीक है जी, business risk remain constant every level of debt equity mix, ठीक है जी। तो सर बिजनेस रिस्क जो है वो रिमेन कांस्टेंट होगा, आप किसी भी लेवल ऑफ रिस्क पे चले जाओ बिजनेस रिस्क जो है वो कांस्टेंट होगा। Market value of equity is calculated by deducting market value of debt from the total market value of firm, ठीक है जी। तो यहां से हम उसको निकाल सकते हैं या ऑल ऑफ द अबव। जल्दी से बताइएगा कि सर एनओआई अप्रोच में क्या आंसर आएगा। एनओआई अप्रोच है ना, जल्दी से इसका आंसर बताइएगा बिना कोई लेट किए, फटाफट जो जो बच्चे लाइव हैं जल्दी से इसका आंसर बताइएगा बच्चे।
Manisha, legend gaming, Renu, commerce सब लखनऊ, और भी जो बच्चे लाइव हैं वो आंसर जरूर दे सकते हैं, ठीक है। रेनू मंगला जी का आया है बी। देखो business risk remain constant at every level of equity mix, ठीक है। Market value of the firm is calculated by deducting, नहीं, ठीक है। B is the correct answer, बहुत बढ़िया आंसर है। देखो यहां पे दोनों केस में, चाहे हम एनओआई अप्रोच कहें या एनआई अप्रोच कहें, दोनों में वैल्यू ऑफ फर्म अफेक्ट होता है कैपिटल स्ट्रक्चर में चेंज होने के कारण। लेकिन एक कहता है ओवरऑल कॉस्ट अफेक्ट होगा, एक कहता है ओवरऑल कॉस्ट अफेक्ट नहीं होगा। लेकिन बी इसका जो है वो बिल्कुल सही आंसर है। फिर नेक्स्ट आते हैं, which of the following is not true about NOI approach. ठीक है जी, एनओआई अप्रोच के लिए कौन सा सही नहीं है? NOI approach, KD and KO are taken as constant. NOI approach says that there is no optimal capital structure. Every capital in the optimal capital structure as per NOI approach. At optimal capital structure, KO of the firm is highest. Sir, KO कहीं हाईएस्ट नहीं हो सकता, ठीक है, पहले हट गया, ठीक है। Capital structure, optimal capital structure as per NOI approach, ये भी नहीं होगा, है ना। तो देखो NOI approach, KD and KO are taken as constant, not true. तो आंसर क्या हो जाएगा sir? D. At the optimum capital structure the KO of the firm is highest, क्योंकि केओ जो है वो क्या है, वो फिक्स्ड होता है, केओ में कोई चेंज नहीं होता। सर केओ हर लेवल पे क्या होता है, सेम होता है। सर केओ हर लेवल पे क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, डी। मैंने पढ़ा नहीं था नॉट ट्रू, मैंने पढ़ा लगा ट्रू, तो सर बाकी सब तो ट्रू है, तो ट्रू नॉट ट्रू कौन सा है, डी। डी जो है वो क्या है, नॉट ट्रू है, नॉट ट्रू। हमें क्या बताना है, नॉट ट्रू। चलिए, The traditional approach is also known as NI approach, NOI approach, MM approach, intermediate approach. ठीक है जी, हम इसको और किस नाम से जानते हैं, ठीक है जी, जल्दी से बताइएगा। ट्रेडिशनल अप्रोच को हम इंटरमीडिएट अप्रोच के नाम से जानते हैं। Sir it a mediation between, इसमें क्या होता है sir, this is and this is, कहता है एक लेवल के बाद सब कुछ बढ़ता है। ये क्या कहता है, एक लेवल तक अगर हम मिक्स करते हैं डेट और इक्विटी को तो हमारा ओवरऑल कॉस्ट क्या होता है, कम होता है। उसके बाद भी अगर हम डेट और लगाए जाएं तो ओवरऑल कॉस्ट कम होने के बजाय बढ़ना स्टार्ट हो जाता है। तो इट्स अ मीडिएशन या intermediate approach between NI and NOI approach. ठीक है जी, है ना, तो उसको हम इंटरमीडिएट अप्रोच भी कहते हैं। दोनों बच्चे का बहुत सही आंसर है, मनीषा मौर्य जी, रेनू मंगला जी, दोनों का बहुत आंसर सही है, बहुत बढ़िया।
चलिए, judicious use of leverage is suggested by NOI approach, net operate NI approach, NOI approach, traditional approach, all of the above. Judicious use of leverage मतलब उत-, उत्तोलन का विवेकपूर्ण उपयोग, मतलब एक सर्टेन लिमिट तक उपयोग हम यूज कर सकते हैं, है ना। एक सर्टेन लिमिट के बाद हम उसका यूज करेंगे तो वो कम होने के बजाय क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, है ना। कम होने के बजाय क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। ठीक है जी, तो चलिए इसका आंसर बताइए फटाफट क्या होगा। चलिए बेटा जल्दी से बताइएगा, judicious use of leverage is suggested by, judicious use कौन होगा सर, जल्दी से। जुडिशियस यूज मतलब एक सर्टेन लेवल तक हम अगर लिवरेज यूज करते हैं तो हमारा ओवरऑल कॉस्ट कम होगा, लेकिन उसके बाद भी अगर यूज करेंगे तो हमारा ओवरऑल कॉस्ट क्या हो जाएगा, कम होने के बजाय बढ़ जाएगा। और ये कहां हमने किया था सर, ये हमने किया था ट्रेडिशनल अप्रोच में। कहां हमने किया था सर, ये हमने किया था ट्रेडिशनल अप्रोच में। मनीषा मौर्य जी आपका बिल्कुल सही है, ठीक है जी, आपका आंसर बिल्कुल जो है सही है। ट्रेडिशनल अप्रोच क्या कहता है सर, एक सर्टेन लेवल तक अगर आप यूज करते हो तो आपका कॉस्ट क्या होता है, कम होता है। उसके बाद आपका ओवरऑल कॉस्ट क्या हो जाता है सर, बढ़ने लग जाता है। आपका ओवरऑल कॉस्ट क्या होता है सर, बढ़ने लग जाता है, जिसको हम क्या कहते हैं सर, जुडिशियस यूज। एक सर्टेन लेवल तक विवेकपूर्ण तरीके से यूज करेंगे तो वहां तक हम यूज कर सकते हैं, उसके बाद नहीं। In the traditional approach, which one following remain constant? Cost of equity, cost of debt, weighted average of the cost of capital, none of the above. जल्दी से बताइएगा क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 क्या कह रहा है? कह रहा है सर बताइए क्या कांस्टेंट होगा। क्वेश्चन नंबर 26 में बताइए क्या कांस्टेंट होगा जल्दी से। क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन नंबर 26 का आंसर बताइए क्या कांस्टेंट होगा। क्या केई कांस्टेंट होगा या केडी कांस्टेंट होगा या weighted average cost of capital constant होगा या कुछ भी कांस्टेंट नहीं होगा। बहुत सही आंसर है। कह रहे sir none of the above. एक सर्टेन लेवल के बाद हर कुछ घटने के बजाय क्या हो जाएगा सर, बढ़ने लग जाएगा। क्या हो जाएगा सर, बढ़ने लग जाएगा। तो सर याद रखना कुछ भी कांस्टेंट नहीं माना जाता। ट्रेडिशनल अप्रोच में कुछ भी कांस्टेंट नहीं माना जाता। एक सर्टेन लेवल के बाद, एक सर्टेन लेवल के बाद सब कुछ जो है वो वेरिएबल हो जाता है। MM model irrelevance of capital structure, है ना। MM model irrelevance of capital structure, MM model irrelevance of capital structure is based on cost of debt, cost of equity, arbitrage process, all of the above. ध्यान से देखना, एमएम मॉडल जो है इररिलेवेंस किसके ऊपर बेस्ड है? तो सर आर्बिट्रेज के ऊपर बेस्ड है। किसके ऊपर बेस्ड है सर? आर्बिट्रेज के ऊपर बेस्ड है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा सर? इसका आंसर हो जाएगा सी।
आर्बिट्रेज प्रोसेस, बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। If taxes are ignored, the MM model is identical to NI approach, NOI approach, traditional approach, none of the above. 28 का आंसर बताइएगा। अगर टैक्स को इग्नोर कर दिया जाए, अगर टैक्स को इग्नोर कर दिया जाए, MM model is identical to, MM model is identical to NI approach. MM model is identical to NI approach. ठीक है जी, बहुत बढ़िया। If tax are assumed to exist, the MM model is identical to, अगर टैक्स एग्जिस्ट करता है, ठीक है, अगर टैक्स क्या करता है, एग्जिस्ट करता है, तो वो किसके आइडेंटिकल हो जाएगा? देखो, अगर टैक्स एग्जिस्ट नहीं करता, पहली बात टैक्स नॉट एग्जिस्ट तो हो जाएगा हमारा एनआई अप्रोच, और टैक्स एग्जिस्ट करता है तो हमारा हो जाएगा एनओआई अप्रोच। ठीक है जी, तो इस बार क्या कहा है, M model identify tax are assume to be exist, तो क्या हो जाएगा ये एनओआई अप्रोच। अगर टैक्स एग्जिस्ट करता है तो किसके आइडेंटिकल हो जाएगा, बिल्कुल सही, एनओआई अप्रोच के आइडेंटिकल हो जाएगा। आइए आज का लास्ट क्वेश्चन करते हैं, which of the following is not correct about MM model. इनमें से कौन सा एमएम मॉडल के अकॉर्डिंग करेक्ट नहीं है? इनमें से कौन सा एमएम मॉडल के अकॉर्डिंग करेक्ट नहीं है? MM model provide behavioural justification of NOI approach. MM model, personal leverage and corporate leverage are considered as per perfect substitute. As per perfect substitute. In the basic MM model, in the basic MM model, leverage affect the value of the firm. In the MM model, the value of leverage of the firm be can be found by first finding out the value of the unlevered firm. तो यहाँ पे जो बेटा आंसर है वो बहुत बढ़िया, सबका आंसर आ गया। मनीषा मौर्य जी का आंसर आ गया, कह रहे सर सी, बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। आज का सेशन आपके साथ करके बहुत अच्छा लगा। ठीक है, परसों सेम टाइम पे यहीं पे मिलेंगे, तब तक के लिए बाय बाय। हाँ जी, लेवरेज नॉट अफेक्टेड, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चे, बहुत बढ़िया। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।